पाँच जून को विश्व पर्यावरण दिवस है और इस मौके पर आज हमारे साथ बात करने के लिए राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के वरिष्ठ प्रचारक और पर्यावरण गतिविधियों के राष्ट्रीय सह संयोजक माननीय राकेश जैन जी हैं। राकेश जी, कार्यक्रम में आपका बहुत बहुत स्वागत है।
बहुत बहुत धन्यवाद जी।
राकेश जी, आजकल पर्यावरण जो है बहुत तेजी के साथ बिगड़ रहा है और संघ जो है वो पर्यावरण सुधार के लिए राष्ट्र में क्या-क्या गतिविधि संचालित कर रहा है?
पर्यावरण की जो स्थिति है वो सबको ध्यान में है और इसके नाते बहुत पहले देश की दुनिया के लोगों ने एक विचार किया और पेरिस में एक सम्मेलन हुआ सारी दुनिया के देशों का और उन्होंने पर्यावरण की जो बिगड़ती स्थिति है उस पर बहुत चिंतन मनन किया। उसमें एक बात निकल कर आई कि दुनिया के लिए देश आवश्यकता से ज़्यादा कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ रहे हैं, जिसके लिए कार्बन क्रेडिट की बात आई, परंतु वो सारे प्रयास विफल रहे। जहाँ तक हम संघ का विचार करते हैं तो कई वर्षों से संघ में पर्यावरण के किसी ना किसी विषय पर कभी पेड़ों की कमी, कभी पानी की स्थिति और कभी पॉलीथीन, कचरे के ढेर, इन सब के विषयों पर 2015 से तो मुझे ध्यान है संघ की अखिल भारतीय बैठकों में चर्चा होती रही। कार्यकर्ता मिलते हैं तो फिर काम नया शुरू होता है। 2019 में ग्वालियर की बैठक के समय पर्यावरण पर काम किया जाए, ये ऐसा निर्णय हुआ और इसके लिए एक वरिष्ठ कार्यकर्ता श्रीमान गोपाल आर्य जी को उस काम के लिए निवृत्त किया। उनको ये जिम्मेदारी मिली राष्ट्रीय संयोजक की। प्रारंभ में करना क्या है, कैसे करना है, ये भी ध्यान में नहीं था। फिर अध्ययन प्रारंभ हुआ। फिर जून 29 को 2019 में ही एक बैठक दिल्ली में संपन्न हुई, तब भी कोई बहुत गतिविधि आगे नहीं बढ़ी। फिर पुष्कर जी में एक बैठक हुई थी एक दो तीन सितंबर 2019 को, वहाँ फिर निर्णय हुआ और उस निर्णय के अनुसार देश में दो स्थानों पर प्रमुख कार्यकर्ता बुलाए जाएं। तो 22 सितंबर को आगरा में और 29 सितंबर को पूना में आधे आधे भारत के लोग आए। हर प्रांत से 10 कार्यकर्ता आए, ऐसा विचार हुआ। 400 के लगभग संख्या उसमें रही। परंतु संघ ने ये विचार क्यों किया, ये एक विषय चिंतन का है। तो मैं पांच छोटी छोटी घटनाएं ध्यान में लाना चाहता हूं। पहली घटना हुई 16 जून 2013 को, केदारनाथ की त्रासदी। 50 फुट ऊंची पानी की लहर तेजी से आई और 20 से 25 हजार लोगों को अपने साथ लेकर उनकी मृत्यु का कारण बनी। पर्यावरण के लोग चिंतित हुए कि आखिर ये स्थिति क्यों हुई।
इसको क्लाउड ब्लास्ट भी कुछ लोग बोलते हैं। गनीमत ये रही कि एक पहाड़ का छोटा हिस्सा वो केदारनाथ मंदिर के पीछे आके ठहर गया, तो इसलिए मंदिर बच गए, परंतु वहाँ खड़ी नंदी की जो प्रतिमा है वो क्षतिग्रस्त हुई, आद्य शंकराचार्य जी की समाधि क्षतिग्रस्त हुई, परंतु कुल मिलाकर इतनी बड़ी घटना हुई। तो तीन प्रमुख कारण सब लोगों ने विचार किए। तो पेड़ों का अंधाधुंध कटान, पेड़ पानी के वेग को रोकते हैं। जैसे हमने सुना है गंगा जी जब धरती पर आई तो भगवान शिव की जटाओं में का सहारा लेकर वो जमीन पर उतरी, नहीं तो वो उस पृथ्वी उस वेग को नहीं संभाल सकती थी। तो पानी का कितना वेग होता है ये ध्यान में उस दिन 2013 की घटना में आया। पेड़ों का अंधाधुंध कटान, सड़कों का बेतरतीब निर्माण, पहाड़ों पर हैवी मशीनरी का जाना, इन सब के कारण पहाड़ कांपा, ये ध्यान में आया। अभी तीन चार महीने पहले भी उत्तरकाशी के बड़कोट में एक सुरंग खुदी खोदी जा रही थी तो उसका आगे का हिस्सा गिर गया और इकतालीस लोग वहीं पर बंदी रह गए। तो बहुत बड़ी घटना थी। इसी तरह से जोशीमठ के अंदर खनन होने के कारण, सुरंग बनाने के कारण जमीन धंसने लगी। तो ये पर्यावरण की कुछ समस्याएँ पहाड़ी क्षेत्र में ध्यान में आई। इसी तरह की एक सेम घटना, इसी प्रकार की घटना 15 अगस्त 2018 को केरल में हुई। केरल में भी पेड़ों के अंधाधुंध कटान के कारण जो नदियों में पानी है उसमें पानी कम और मिट्टी ज़्यादा आई। वर्षा हुई, केरल बहुत कम चौड़ाई का प्रदेश है, 100 किलोमीटर से ज़्यादा कहीं चौड़ाई नहीं है, 600 साढ़े छह सौ किलोमीटर लंबा प्रदेश। मेरे पास उस समय सेवा भारती की जिम्मेदारी थी, तो दो बार उसके बाद केरल जाना हुआ तो लोगों ने बताया कि नेशनल हाईवे जो त्रिवेंद्रम से कन्याकुमारी से प्रारंभ होता है, त्रिवेंद्रम और कासरगोड होकर आगे आता है, तो उस पर भी आठ आठ फुट पानी आ गया था। कारण वही था, पेड़ों का अंधाधुंध कटान। जिला वन अधिकारी पेड़ काटने का लाइसेंस देते हैं, परमिट देते हैं, इतने पेड़ कटेंगे, परंतु हम जानते हैं भ्रष्टाचार की स्थिति को, पेड़ उससे वास्तव में दस गुने ज़्यादा कट जाते हैं। लोग अपने भविष्य का विचार नहीं कर रहे। दूसरा प्रमुख कारण, जो दो प्रमुख घटनाएँ ध्यान में आती है, वो पॉलीथीन के कारण है। 40-50 साल पहले पॉलीथीन का अस्तित्व सामने आया, उससे पहले लोग कपड़े का थैला लेकर बाजार में जाते थे, सामान खरीद के लेकर आते थे। आज स्थिति आई कि आ गई है कि हाथ हिलाते हुए जाते हैं, पॉलीथीन में सामान लेते हैं, लेकर आते हैं, विशेष रूप से सब्जियां, ग्रोसरी की चीजें। परंतु होना क्या है उससे, उसका तो पाँच सात मिनट का ही उपयोग होता है और उसके बाद वो पॉलीथीन में ही सब्जी के बचे हुए अंश और छिलके इत्यादि डालकर डस्टबिन पर डालते हैं और ये सारे जो कूड़े के ढेर में पहुँच जाते हैं। दिल्ली के लोगों को क्या बताना, दिल्ली में तो स्वयं चारों तरफ़ कहेंगे तो कूड़े के बड़े बड़े ढेर हैं। विश्व के दस बड़े डंप फ़ील्ड में तीन तो अकेले दिल्ली में हैं। गाजीपुर चौराहा, गाजियाबाद दिल्ली बॉर्डर पर और जीटी करनाल रोड पर भलसवा डेयरी के पास बहुत बड़ा कूड़े का ढेर है और तीसरा बड़ा ढेर तुगलकाबाद रेलवे स्टेशन के पास है और चौथा जो दुनिया के दस बड़े कूड़े के ढेर हैं उसमें मुंबई में है। छोटे बड़े सभी जगह ये कूड़े के ढेर हैं। कूड़े के ढेर के कारण कितनी दुर्गंध, कितना एक तरह से नर्क जैसा वातावरण लोगों को दिखाई देता है। दूसरा बड़ा कारण है नालियाँ चौक होती है। आपने सुना होगा कि छह वर्ष पहले मुंबई के अंदर एक कार दुर्घटना हो गई, जिसमें कार में पानी भरने लगा, पाँच लोग वहीं शहीद हो गए, जल समाधि हो गई उनकी। तो ये भी एक कारण पर्यावरण पर काम करना चाहिए, ये ध्यान में आया। और एक पांचवा कारण जो आपने सुना होगा कि चेन्नई जैसे शहर के अंदर पीने का पानी 2000 फीट नीचे चला गया, पानी कम है। दिल्ली, आगरा में यमुना बहती है। मेरा दस वर्ष यहाँ केंद्र रहा है, आपको ध्यान में आता होगा कि पंद्रह दिन केवल यमुना बहती है और साढ़े ग्यारह महीने यमुना नाला बहता। तो इसलिए पर्यावरण पर समाज के लोगों को साथ लेकर संघ ने काम करना चाहिए। पर्यावरण संरक्षण गतिविधि प्रारंभ होने की भूमिका ये।
आपका कहना है कि कहीं ना कहीं समाज में पर्यावरण को लेकर जागरूकता का बहुत अभाव है और तेज़ी से जिस तेज़ी से शहरीकरण बढ़ रहा है, प्रकृति का दोहन हो रहा है, वो भी पर्यावरण प्रदूषण के लिए उसके हानिकारक है।
जी, बिल्कुल यही कारण। जागरूकता नहीं है, अपना कर्तव्य नहीं समझते। बहुत सारी नगर पालिकाओं में तो ये भी होता है कि जो सफ़ाई कर्मी हैं वो कूड़ा इकट्ठा करके और नाले में खिसका देते हैं। और पॉलीथीन का तो सबको ध्यान में है ही, वो कितना बड़ा संकट है लोगों को अंदाज नहीं आ रहा है। इसी तरह से पानी के बारे में है। 500 साल पहले रहीम कवि एक दोहा लिखकर गए, रहीमन पानी राखिए बिन पानी सब सून, पानी गए न उबरे मोती मानुष चून। मनुष्य के शरीर में बहत्तर प्रतिशत पानी, पूरे यूनिवर्स में बहत्तर प्रतिशत पानी। मोती भी वर्षा की बूंद सीप में गिरती है तो बनता है, और रसोई के तो कोई भी तत्व आप बिना पानी के नहीं बना सकते। और आज पानी की कितनी कमी हो गई है। सौ साल पहले गुजरात के एक जैन संत ने एक वाणी कही, जिसका उल्लेख हमारे देश के प्रधानमंत्री जी ने 2019 के 15 अगस्त के भाषण में कहा। पहले उन्होंने गुजराती वाणी सुनाई और फिर उसका हिंदी अर्थ बताया। उसका अर्थ ऐसा था कि पानी की चिंता करिए, पानी आपकी चिंता करेगा। पानी की चिंता नहीं करेंगे तो पानी आपकी चिंता नहीं कर पाएगा, पानी आपकी रक्षा नहीं कर पाएगा। और आज हम देख रहे हैं क्या हालत हो गई। उन्होंने दूसरी बात जैन संत ने कही कि पानी यदि चिंता नहीं करेंगे, रक्षा नहीं करेंगे तो सौ साल बाद पानी किराने की दुकान पर बिकेगा। और आज हमको ध्यान में आ रहा है, बिसलेरी उद्योग ने भारत में सबसे पहले पानी की बिक्री शुरू की। लोग कहते हैं तीस साल, चालीस साल, परंतु चार साल पहले भारत में अपने उद्योग प्रारंभ होने की उन्होंने स्वर्ण जयंती मनाई, यानी पचपन वर्ष हो गए उनको। उन्होंने कोई संकोच नहीं किया। हर बोतल पर लिखा है कि हमने भारत में ये उद्योग उन्नीस सौ उनहत्तर में प्रारंभ किया। पहले हम गंगा जी का जल पी लेते, पीते थे, आचमन करते ही थे। गंगा के जल की शुद्धता के कारण सारी दुनिया के अंदर मेले इत्यादि सारे वहाँ होते हैं। आज तो गंगा जल भी शुद्ध है कि नहीं है, उस पर भी प्रश्न चिन्ह आ गए। पहले तालाब, पोखर, नदी, इनके पानी लोग पी लेते थे, शुद्ध रहते थे। कुछ जगह ज़रूर लोगों ने पवित्रता रखी। राजस्थान के नागौर ज़िले के एक तालाब पूजन की कार्यक्रम में मेरा जाना हुआ, वहाँ बोर्ड लगा है कि इस जल को अशुद्ध करना मना है, जुर गलती करने पर जुर्माना या सजा हो सकती। तो कुछ जगह इसकी जागरूकता है, परंतु कुल मिलाकर अभी उस तरफ़ लोगों का ध्यान नहीं है।
राकेश जी, हिंदू संस्कृति हमारी शुरू से ही पर्यावरण की हितैषी रही है। हम लोग नदियों की, पेड़ों की, पोखरों की, कुओं की पूजा करते रहे हैं, धरती माता की पूजा करते रहे हैं, लेकिन आज ये देख रहे हैं कि भूजल बहुत तेज़ी से नीचे जा रहा है, तालाब जो है ख़त्म होते जा रहे हैं, गाँवों से कुएँ ख़त्म हो रहे हैं, नदियाँ प्रदूषित होती जा रही हैं। तो इसके लिए क्या पहल पर्यावरण गतिविधि की तरफ से की जा रही है?
पर्यावरण संरक्षण गतिविधि ने तीनों ही विषय पर, पेड़, पानी, पॉलीथीन पर काम शुरू किया है। पेड़ अधिक से अधिक लगे, क्योंकि पेड़ हमारे जीवन की लगभग सभी आवश्यकताएँ पूरी करते हैं। पेड़ पौधों से ही अपने को समस्त प्रकार के अन्न, गेहूँ, चावल, ज्वार, बाजरा, मक्का प्राप्त होते हैं। समस्त प्रकार की दालें प्राप्त होती हैं। पेड़ दालों में मूंग की दाल, चने की दाल, अरहर की दाल, मसूर की दाल, ये सब प्राप्त होती हैं। पहाड़ी क्षेत्र में राजमा उसी पेड़ पौधों से निकलता है। समस्त प्रकार के तिलहन प्राप्त होते हैं। तिल का तेल, मूंगफली का तेल, सरसों का तेल, नारियल का तेल, सब कुछ पेड़ पौधों से प्राप्त होता है। पेड़ पौधों से ही अपने को समस्त प्रकार की लकड़ियाँ प्राप्त होती है। ईंधन की लकड़ी, इमारती लकड़ी, फर्नीचर की लकड़ी, आखिरी दिन के लिए भी सबको पाँच कुंटल लकड़ी चाहिए।
मैंने मुंबई का एक गाना सुना है, उसकी लाइन एक याद आती है कि जीते लकड़ी मरते लकड़ी देख तमाशा लकड़ी का। आज पेड़ों का संकट ये है कि दुनिया का औसत वर्ल्ड एवरेज is 422, 422 पेड़ प्रति व्यक्ति, और हमारे देश का जो औसत है वो केवल 28 पेड़ प्रति व्यक्ति है। लकड़ी की आवश्यकता मैंने देखा गुजरात में कांडला पोर्ट है, वहाँ पर विदेशों से लकड़ी आ जाएगी, ईंधन का भी आप कोई ना कोई विकल्प निकाल लेंगे, परंतु पेड़ पौधों के द्वारा जो सबसे बड़ी आवश्यकता पूर्ति होती है वो है प्राणवायु, ऑक्सीजन। पानी का आप बोतल ले सकते हैं, बाजार से खरीद लेंगे, पैसा लगेगा, परंतु उसके लिए भी पर्यावरण गतिविधि ने काम प्रारंभ किया है। परंतु बहुत बड़ा खतरा है प्राणवायु ऑक्सीजन के बारे में। कल को हमको यह हो सकता है यदि पेड़ इतने कम हो गए, दिल्ली में तो एक पेड़ प्रति व्यक्ति है। मेरा बहादुरगढ़ जाना हुआ, पचास साल पहले पांच हजार आबादी थी, आज ढाई लाख आबादी है, ढाई लाख ही पेड़ है, हमारे जिला संयोजक डॉक्टर अजय कुमार जैन जी ने बताया। तो कुल मिलाकर आज पेड़ कम है। इसके लिए हम लोग आग्रह करते हैं, एनजीओ से आग्रह करते हैं, व्यक्तिगत स्तर पर भी आग्रह करते हैं, लोगों को समझाते हैं कि अपने जन्मदिन पर, मैरिज एनिवर्सरी पर लोग लाखों लाखों रुपए खर्च करते हैं, बड़े लोग तो और ज़्यादा खर्च करते हैं, परंतु उनमें से कुछ बड़ों को समझ आई, सबको नहीं आई अभी। अभी जैसे डालमिया है तो उन्होंने अपना जो मूल जन्म स्थान है चिड़ावा, उसको उन्होंने पर्यावरण युक्त करना शुरू किया है। इसी तरह से पीरामल ग्लास वाले हैं जो अंबानी के समधी हैं, उन्होंने भी अपना जो स्थान है बगड़ झुंझुनू जिले के अंदर, उसके अंदर उन्होंने पर्यावरण के अच्छे काम करने शुरू किए हैं। और सबसे बड़ा काम देश में पेड़ लगाने के बारे में एक व्यक्ति ने 12 साल पहले शुरू किया, उनका नाम है सवजी भाई ढोलकिया, और वो सूरत के डायमंड बिजनेसमैन है। बिल्कुल भामाशाह की तरह उन्होंने काम शुरू किया है और मेरी जानकारी में 12 साल के अंदर ही वो 30 लाख से ज़्यादा पेड़ लगा चुके हैं। पानी के ऊपर भी उन्होंने काम किया है, उन्होंने पानी के ऊपर 130 तालाबों को भरने का काम किया। वो मूल रूप से राजकोट के निकट अमरेली जिले के रहने वाले हैं और इसलिए उन्होंने उस दिशा में काम करना शुरू किया। इसी तरह से कर्नाटक की एक अम्मा है, पीपल वाली अम्मा, उनका मूल नाम लोगों को नहीं मालूम है, तो उन्होंने भी विधवा होने के बाद तेरह वर्ष की आयु में वो विधवा हो गई। उसके बाद अभी चौरासी साल की उम्र है, चौदह लाख पेड़ वो अपने जीवन में लगा चुकी हैं और वो पीपल के पेड़ लगाती है, क्योंकि पीपल के पेड़ प्राणवायु की पूर्ति करते हैं और तेरह चौदह लाख पेड़ उन्होंने भी लगभग लगाए।
इसी तरह से पेड़ों के ऊपर और कई लोगों ने बहुत अच्छा काम किया है। हमारे दक्षिण में ईशा फाउंडेशन जो सदगुरु हैं, उन्होंने बहुत अच्छा काम किया है। कावेरी नदी पर भी वो काम कर रहे हैं। श्री श्री रविशंकर जी का तो बड़ा आग्रह रहता है कि उनका जन्मदिन तेरह मई आता है, उस दिन पेड़ लगाओ। इसी तरह से हमारे गुजरात के लोगों ने बहुत अच्छा काम किया है। वहाँ भी एक सदगुरु फाउंडेशन है। मेरा अभी उस स्थान पर जाना हुआ, दाहोद से 10 किलोमीटर दूर। और पानी संरक्षण के लिए जो जल को बचाने की विधि है छोटा छोटा जल नदियों में आता है तो उसमें चेक डैम बनाकर उन्होंने काम प्रारंभ किया है और 11-12 जिले उन्होंने मध्य प्रदेश और गुजरात और राजस्थान के गोद लिए हैं और ये सभी बारह जिले, ये वनवासी जिले हैं, बहुत बड़ा काम उन्होंने वहाँ पर प्रारंभ किया।
तो आपका ये कहना है कि पर्यावरण संरक्षण और संवर्धन का काम जो है वो केवल सरकार का नहीं है, समाज को भी उसमें जुड़ना पड़ेगा। समाज को उसमें जुड़ना पड़ेगा, तभी जाके हमारा पर्यावरण सही हो।
बिल्कुल करना, व्यक्तिगत करना है, संस्था के आधार पर करना है। व्यक्तिगत में मैं पानी बचाने की बात यदि कहूँ तो हम कई बार देखते हैं सवेरे ब्रश करना है तो टोटी खोल देते हैं, ब्रश रगड़ते रहते हैं, दो ढाई लीटर पानी आराम से बह जाता है। पुरुष वर्ग दाढ़ी बनाता है, टोटी खोल देता है, ब्रुश रगड़ता रहता है, आठ दस लीटर पानी बह जाता है। कितने पानी में स्नान करना? दिल्ली में तो लोग कहते हैं जी फ्री पानी आ रहा है, पर उस फ्री पानी को भी अपलोड ऊपर लाने में कितनी बिजली खर्च हो रही। लोग दूर तक का विचार करने लगे हैं कि एक यूनिट बिजली यदि बचती है तो एक यूनिट बिजली नहीं बचती, 900 ग्राम कोयला बचता है। और ये हजारों साल से हमारे पूर्वजों ने हमको बचा के दिया है। क्या हम अपने आने वाली पीढ़ी के लिए पानी बचा कर नहीं देंगे? कहीं गाँव में ट्यूबवेल खुदता है, कहीं बोरिंग होता है, समरसेबल लगता है, पहली बार 100 फुट पर है, तीन साल बाद पानी वो ट्यूब समरसेबल बेकार हो जाता है, तो अगली बार फिर वो सवा सौ डेढ़ सौ फुट पर जाता है, फिर और आगे ऐसी उसकी गहराई बढ़ती जाती है। जल की, जल को आप बचा सकते हैं, बना नहीं सकते। इसी तरह से घर में हमारे चार मेहमान आए, हमने चार गिलास पानी पूरा पूरा दिया, उन्होंने एक घूंट पानी भरा और गिलास को मेज पर रख दिया, वो पानी नाली में चला जाता है। दिल्ली में तो वो यमुना तक भी नहीं पहुँच पाता। तो मितव्ययता के साथ पानी का उपयोग करना, हमने एक कवि की वाणी सुनी है, उन्होंने लिखा है, अनमोल रतन जल धरती पर वेदों ऋषियों ने यह माना। हमारे संतों ने, महापुरुषों ने, सबने कहा है, सारे पंथों ने कहा है।
गुरु नानक जी की वाणी में भी इसी प्रकार से पानी, धरती और पेड़ों के वृक्षों के बारे में आया। पेड़ों का हमारा धार्मिक महत्व भी है, पेड़ पौधों का। भगवान बुद्ध को वहीं पर ज्ञान प्राप्त हुआ। परंतु जो नया संकट है वो पॉलीथीन का है, उसको भी लोगों को समझाना है। पॉलीथीन के बारे में मुझे तीन बातें कहनी है। पहली बात, पॉलीथीन जिस ढंग से हम उपयोग कर रहे हैं, पर्यावरणविदों का मानना है कि समुद्र के अंदर जितने वज़न की मछलियाँ हैं, पचास साल के अंदर उतने वज़न का पॉलीथीन जमा हो जाएगा। इकोसिस्टम नहीं बचेगा। पाँच चीज़ें संकट में हैं, जल, जंगल, ज़मीन, जानवर, जन। जल का प्रवाह अवरुद्ध हो जाता है, उसकी स्पीड कम हो जाती है। नदियों के अंदर सेल्फ प्योरिफिकेशन की क्षमता होती है, वो रुक जाती है। पेड़ों की जड़ में यदि पॉलीथीन पहुँच गई तो पेड़ का विकास रुक जाएगा। ज़मीन में यदि पहुँच गई तो ज़मीन बंजर हो सकती है। हमारे घर में सब्ज़ी आई, पॉलीथीन में उसके छिलके अंश डालकर डस्टबिन पर डाल दी। वो अगले दिन सवेरे आता है कूड़ा इकट्ठा करने वाला, उसके पहले तो गाय भैंस कोई पशु आते हैं और उसमें हरी सब्ज़ी को देखकर वो पॉलीथीन भी उनके पेट में पहुँच जाती है, उनकी मृत्यु का कारण बनती है। आदमी भी प्लास्टिक का उपयोग कर रहा है। गर्म चीज़ जब प्लास्टिक के साथ जुड़ती है तो उसमें मोनोप्लास्टिक कण, मोनोपॉलीथीन कण पैदा होते हैं जो कैंसर जैसी महामारी को पैदा करते हैं। इन सबको यदि रोकना है तो पॉलीथीन का उपयोग नहीं करना, करना है तो कम से कम ज़मीन पर नहीं डालना। आज उसके कई उपयोग सरकार और बाकी संस्थाओं ने निकाले हैं। लुधियाना में उसका पॉलीथीन फाइबर बनना शुरू हुआ है, कपड़े बनने शुरू हो गए हैं। इसी तरह से सड़कों में एक लेयर पॉलीथीन की बिछानी शुरू हुई है। हमारे इंदौर, वडोदरा और भोपाल आदि स्थानों के कार्यकर्ताओं ने पॉलीथीन से फर्नीचर, कुर्सी, मेज, सोफा बनाना शुरू किया। और एक सबसे बड़ा काम अभी शुरू हुआ है जिसका नाम है इको ब्रिक। पॉलीथीन यदि हमारे घर में आ गई तो उसको हमने प्लास्टिक की एक लीटर, डेढ़ लीटर, दो लीटर की बोतल में ठोक ठोक कर भरना। कूच बिहार आज बंगाल का एक जिला है, सितंबर 19 में हमारा वहाँ जाना हुआ था। तो जाने के बाद वहाँ के कार्यकर्ताओं ने हमको इको ब्रिक भेंट की और कहा कि पॉलीथीन रूपी राक्षस को बोतल में बंद करके रखो। वो बोतल और जिन्न की कहानी आपने सुनी।
तो कुल मिलाकर और एक बहुत अच्छी सकारात्मक बात ध्यान में आई है कि बनारस आईआईटी ने एक किलोग्राम पॉलीथीन से 800 मिलीलीटर डीजल बनाने में सफलता प्राप्त की है, पर लोग ध्यान नहीं देते। चॉकलेट का रैपर ज़मीन पर फेंकते हैं, कुरकुरे का पैकेट का जो कवर है वो भी ज़मीन पर फेंकते हैं और वो कहीं ना कहीं कूड़े के बड़े ढेर बनाते हैं। और जो डीजल बनाने वाली कंपनी है उनको भी पॉलीथीन, फ्रेश पॉलीथीन या मिट्टी नहीं मिला ऐसा पॉलीथीन चाहिए, तब वो उनकी मशीनें काम करती।